इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Patna के एनएमसीएच से, जहां आदर्श कॉलोनी में नकली शराब बनाने की जो है भंडाफोड़ हुआ है। जी हां, उत्पाद विभाग की टीम वहां मौके वारदात पर पहुंची है और पूरी तरीके से छापेमारी कर रही है। नकली शराब बनाने की जो फैक्ट्री है उसमें छापेमारी की गई है मद्य निषेध विभाग के द्वारा। मद्य निषेध विभाग के अधिकारी वहां पर पहुंचे हैं और एक एक चीजों को खंगाला जा रहा है। ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से मद्य निषेध विभाग के अधिकारी वहां पर पहुंचे हैं और नकली शराब किस तरीके से वहां पर धड़ल्ले से बनाया जा रहा था। एक तरफ Bihar में शराबबंदी है और लगातार शराबबंदी की पोल दिन पे दिन खुलती जा रही है और शराब माफिया हों या शराब बेचने वाले हों या शराब की होम डिलीवरी करने वाले हों, तमाम लोग गिरफ्तार हो रहे हैं। अब मद्य निषेध पूरी तरीके से शिकंजा कसने में लगी हुई है और आज जब सुबह Patna के एनएमसीएच के पास आदर्श कॉलोनी में नकली शराब बनाने का भंडाफोड़ हुआ है, पूरी तरीके से इस फैक्ट्री में भंडाफोड़ किया गया है। वहां पर मद्य निषेध के अधिकारी मौजूद हैं और एक एक चीजों पर खंगाला जा रहा है। वहां की स्थानीय पुलिस अगम कुआं को बुलाई गई है और अगम कुआं की टीम वहां पर पहुंची है और पूरी तरीके से जांच कर रही है, लेकिन किसी गिरफ्तारी होने की बातें सामने नहीं आई है, क्योंकि जो व्यक्ति वहां पर शराब बना रहे थे उनको इस बात की जानकारी हो चुकी थी, जिसके वजह से वो फरार हो गए मौके वारदात पर। किसी की गिरफ्तारी होने की सूचना सामने नहीं आई है, लेकिन बड़ा भंडाफोड़ किया गया है। कई जो नकली रैपर हैं वो बरामद किए गए हैं, नकली शराब की बोतलें बरामद की गई है। वहीं जो नकली शराब की जो शराब के ऊपर ढक्कन लगाया जाता है, रैपर लगाया जाता है, सील की जाती है बोतल को, वो तमाम जो सामग्रियां हैं वो बरामद की गई है। और वहां पर जो मशीन से शराब को किस तरीके से बनाया जाता है, नकली स्प्रिट जो होता है उससे भी बरामद किया गया है। कई लीटर जो नकली स्प्रिट है वो बरामद की गई है और पूरी तरीके से आसपास के लोगों से पूछताछ की जा रही है। घर के आदर्श कॉलोनी जो आ, कह सकते हैं कि आदर्श कॉलोनी एक अच्छा कॉलोनी है, वीआईपी कॉलोनी है, उसमें ये शराब बनाने की भंडाफोड़ हुई है फैक्ट्री में और पूरी तरीके से धड़ल्ले से कई दिनों कई महीनों से कह सकते हैं यहाँ पर शराब बनाया जा रहा था, जिसके बाद गुप्त सूचना के आधार पर मद्य निषेध की टीम वहां पर पहुंची है और किस तरीके से शराब बनाने का जो भंडाफोड़ होता है वो की गई है। नकली शराब का पूरी तरीके से टीम गठित की गई थी इस मामले पर और टीम गठित कर छापेमारी की गई है और छापेमारी करते हुए पुलिस ने वहां पर पूरी तरीके से उस जो नकली शराब की फैक्ट्री है उसे सील कर दिया है और पूरी तरीके से हर बिंदुओं पर जांच भी की जा रही है। वहीं पर जो मद्य निषेध विभाग के अधिकारी हैं वो क्या कुछ जानकारियां दे रहे हैं वो भी हम अपने दर्शकों को सुनाते हैं।
चारों तरफ से बाउंड्री घेरा हुआ है, ऊपर छत है, थोड़ा सा में सीलिंग करकट का लगा हुआ है।
अच्छा।
यहाँ पर हम लोगों को एक नकली शराब बनाने की फैक्ट्री बरामद पकड़ी गई है, जिसमें फॉरेन लिकर शराब से स्पीड से तोड़ करके रंगीन बना करके उसको किया जा रहा है, है ना।
जी सर। अच्छा।
सारा चीज़ है, उसका बोतल है, खाली बोतल, कॉर्क, रैपर, उसको बनाने वाले जो भी इसेंस वगैरह हैं वो सारा चीज़ है, हाइड्रोमीटर सेट भी है, है ना।
हाइड्रोमीटर सेट भी है जिससे उसका स्ट्रेंथ नापा जाता है।
इसको विधिवत हम लोग कार्रवाई पूरी कर रहे हैं और जो भी इसके दोषी हैं उनके विरुद्ध कड़ी से कड़ी कार्रवाई नियमानुसार होगी।
तो आपने साफ तौर से सुना कि किस तरीके से उन्होंने कहा कि और कई महीनों से कह सकते हैं कि यहाँ पर धड़ल्ले से नकली शराब बनाए जाते थे और किस तरीके से शराब को पैक की जाती थी कार्टून में और उसके बाद जो है जो गांव-गांव और शहर-शहर में इसे होम डिलीवरी किया जाता था। तमाम चीज़ों को लेकर हर बिंदुओं पर जांच की जा रही है और आगे भी जो जैसे ही कुछ जानकारियां निकलकर सामने आएगी तो कार्रवाई भी की जाएगी। मद्य निषेध विभाग के अधिकारी ने ये जानकारियां दी। पल पल की अपडेट्स के लिए आप बने रहे The HD NEWS के साथ और देखते रहें।
Bunty jewellers and brothers Anisabad opposite Lal Mandir के तरफ से मैरी क्रिसमस और नए साल की बधाई। और नए साल में हमारे यहाँ हर एक खरीद पे कुछ न कुछ उपहार आप निश्चित पाएँ। Please come.
हैप्पी क्रिसमस नव वर्ष का शुभकामना देता हूँ। बालवाड़ी केंद्र द्वारा गरीब बच्चा महादलित टोला में शिक्षा मुफ्त देने का काम करता हूँ। स्कूलों से जो वंचित बच्चे हैं, जो स्कूल से नहीं जुड़ा है, उनको बालवाड़ी केंद्र खोल करके उनको सिखाने का काम करते हैं। और हमारी जहाँ तक बालवाड़ी देशवासियों के लिए बहुत बहुत शुभकामना है, जो बालवाड़ी केंद्र में लोगों ने मदद पहुँचाने का काम कर रहे हैं और हम समाज के बीच में जा कर के शिक्षा के प्रति उजागर काम कर।